जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में स्वागत है। मित्रों, आज का जो विषय है वो ये है कि गद्दी या चौकी लगाने से पहले हमें गुरु बनाना क्यों आवश्यक होता है। देखिए मित्रों, जिनके ऊपर भी सवारियाँ आती हैं उन्हें पूछा तो मिलता है और वो अपना भी पूछा ले सकते हैं, और अगर कोई व्यक्ति उनसे कोई और आकर के अपने बारे में प्रश्न करता है तो वो उनका भी पूछा दे सकते हैं। कुछ शक्तियाँ ऐसी होती हैं जो संकट भी काट सकती हैं, लेकिन उनके गुरु नहीं होते। तो क्या बिना गुरु के गद्दी लगाई जा सकती है? तो मेरा उत्तर है नहीं, बिना गुरु के गद्दी बिल्कुल नहीं लगानी चाहिए। इसका कारण ये होता है कि जो आपके शरीर में ऊर्जा होती है, जो शरीर में ऊर्जा आती है, जब वो बिना गुरु के होती है तो वो इधर उधर भागती रहती है, वो आपके वश में नहीं होती। आप उससे अपना कार्य करने के लिए कहते हैं तो वो कभी आपका कार्य कर देती है, कभी आपका कार्य नहीं करती। लेकिन जो गुरु होता है, जो हमारे गुरु होते हैं, वो गुरु क्या करते हैं, वो हमारी शक्तियों को केंद्रित कर देते हैं, जिससे वो हमारे द्वारा कहे गए कार्य को पूर्ण करती हैं। और जो हम संकट काटते हैं आने वाले भक्तों के, उन संकटों को भी काट करके ले जाती हैं। और अगर आप बिना गद्दी के, वो बिना गुरु के अगर गद्दी लगाते हैं तो आपके साथ ये होगा कि माँ भगवती एक तो आपका शरीर तोड़ेगी, आप जितनी पूछा देंगे आप उतने ही कमज़ोर होते जाएंगे, आपके शरीर में परेशानी शुरू हो जाएगी। और अगर आप संकट काटेंगे तो वो संकट भी आपके घर में ही रह जाएंगे, संकट आपके घर से जा नहीं पाएंगे, वो वहीं अटक जाएंगे। जो पीड़ित व्यक्ति है उसके शरीर पे से तो उतर जाएंगे, लेकिन आपके घर में कहीं ना कहीं वो बाधा बनकर रुक जाएंगे और उसके बाद वो आपके घर में परेशानियां उत्पन्न करेंगे, आपके घर का काम बंद कर देंगे, आपके घर की बरकत बंद कर देंगे, आपको बीमार कर देंगे, उस भक्त को भी बीमार कर देंगे जिनके शरीर पर सवारी आती है। लेकिन जो गुरु बनाते हैं और गुरु बनाने के बाद ही गद्दी लगाई जाती है, तभी गद्दी चलती है, तभी संकट कटते हैं, तभी आप पूर्ण रूप से स्वच्छ भी रहते हैं, स्वस्थ रहते हैं और आपका शरीर भी नहीं टूटता। और गुरु आपकी शक्तियों को एक जगह केंद्रित कर देते हैं। इसलिए देहधारी मन, मनुष्य को देहधारी ही गुरु बनाना चाहिए। और वो आपको कुछ शिक्षा भी देते हैं, गुरु मंत्र भी देते हैं। गुरु मंत्र गुरु के द्वारा दिया जाता है जो आपके लिए एक ढाल का कार्य करता है। बिना गुरु के तो आपको गुरु मंत्र भी प्राप्त नहीं हो सकता। वही गुरु मंत्र होता है, जब आप गद्दी से बैठने पर बैठते हैं तो बैठने से पहले उसी के द्वारा आप अपने शरीर की रक्षा करते हैं, उस गुरु मंत्र के द्वारा। और जब आप वैसे बिना गुरु मंत्र की गद्दी पर बैठेंगे तो आप अपने शरीर की रक्षा कैसे कर पाएंगे जब आपके पास गुरु मंत्र ही नहीं है, रक्षा कवच नहीं है।
क्योंकि गद्दी से बैठ बै, पर बैठने से पहले एक रक्षा कवच होता है, एक रक्षा मंत्र होता है जिसकी द्वारा रक, अपने शरीर की रक्षा की जाती है। उसके बाद गद्दी पर बैठा जाता है, तो वो गुरु द्वारा ही प्रदत्त होता है। और अगर गुरु नहीं है तो वो रक्षा कवच भी आपके शरीर पर बन नहीं पाएगा। तो गुरु ये कार्य करता है, आपकी शक्तियों को केंद्रित करता है, आपको मार्गदर्शन करता है, आपको पूजा का तरीका बताता है, गद्दी लगाने का तरीका बताता है, जो जो सामग्री होती है वो बताता है, जो जो विधान होता है, जो गद्दी की जो प्रोसेस होती है वो बताते हैं। गुरु का कार्य बहुत बड़ा होता है मित्रों। गुरु की भूमिका जीवन में सबसे बड़ी होती है। कहते हैं गुरु बिना जीवन नहीं, गुरु बिना ज्ञान नहीं, क्योंकि ज्ञान देने का जो कार्य होता है वो गुरु ही करता है। और जिन लोगों के गुरु नहीं हैं वो फिर भी गद्दियाँ लगाते हैं। ये नहीं कि उनके पास ज्ञान नहीं, जो ऊर्जा उनके शरीर में आती है वो उनका मार्गदर्शन करती है। लेकिन मैं फिर भी यही कहूँगी कि गुरु बनाना आवश्यक है, क्योंकि मनुष्य देहधारी होता है तो उसको देहधारी ही गुरु बनाना चाहिए। अगर आप किसी भगवान को गुरु बना भी लेते हैं तो आप वो आपके गुरु बन जाएंगे मानसिक रूप से, लेकिन आप उन वो आपका मार्गदर्शन कैसे करेंगे? क्योंकि अगर आप देवता हैं तो देवता को गुरु बनाते हैं, मनुष्य हैं तो मनुष्य को गुरु बनाएंगे। यही एक विधान है। आशा करती हूँ मित्रों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। इसी प्रकार की जानकारी को प्राप्त करने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए। मैं फिर मिलूंगी आपसे अपनी एक नई वीडियो में। तब तक के लिए माँ भगवती से प्रार्थना करती हूँ कि वो आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती रहे, आपके भंडारे भरती रहे। जय महाकाली, जय महाकाल।